नमस्कार, Labor Law Awareness में आपका स्वागत है अगर आप Job Termination या ग्रेचुटी के लिए Online Case करते हैं तो जो डॉक्मेंट आप स्कैन करते हैं, उसका साइज 1 MB से ज़्यादा नहीं होना चाहिए नहीं तो वह अप्लोड नहीं होगा और इसी पर मेरे एक विवर्च ने मुझसे पूछा था कि आप डॉक्मेंट का साइज किस प्रकार से कम करते हैं किरप्या करके वो हमें बताएं तो देखिए ये तो बहुत आसान है लेकिन उन्होंने मुझसे पूछा है तो मैं इसे जरूर बताऊंगा तो इसके लिए आईए अपने कम्प्यूटर स्क्रीन पर चलते हैं तो जैसा कि देख सकते हैं हम अपने कम्प्यूटर स्क्रीन पर आ चुके हैं और यहाँ पर मैंने वो फाइल को स्कैन करके रख लिया है लेकिन इसका Size जो है वो देख सकते हैं कि 1 MB से अधीक है यहाँ पर आप देख सकते हैं यह 1 MB से अधीक है तो इसे हम अब Compress करेंगे तो इसके लिए हमें Google Open करना होगा और उसमें Type करना होगा Compress PDF अब यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और उसके बाद Choose File पर क्लिक करके हमने जो डॉक्मेंट अपने डेश्टॉप पर स्कैन करके रखा हुआ था उसे यहाँ अपलोड करेंगे अब देख सकते हैं कि यह अपलोड हो रहा है अब यहाँ पर हम टिक करके इसे Compress करेंगे अब यह Compress हो रहा है देख सकते हैं अब यहाँ से इसे हम डाउनलोड कर लेंगे तो देख सकते हैं कि हमारा डॉक्मेंट यहाँ आ चुका है और अब यह डाउनलोड हो रहा है अब यह डाउनलोड हो चुका है अब हम इसे बाहर आकर देख लेते हैं कि हमने जो डाउनलोड किया था वह एक एमबी से कम हुआ है या नहीं तो यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा फाइल एक एमबी से कम हो चुका है जोकी 996 के भी दिखा रहा है अब यह आसानी से अपलोड हो जाएगा